यह कहानी बराडी परखन की है जो की कट हैर जरा में पढ़ता है यह सरक सेमापूर से सिमना धला तक पारित हो चुका है बीच में 3 किलो मीटर बोरो पार से रोणिया तक नहीं बना है जिसे की समदायक को बहुत से कटनाई को समना करना पढ़ता है और आगे पीछे दोनों तरफ बन गी गया है शिकट पंचाद में कुछ दूर तक बनी गया और रोणिया पंचाद में पर रेलवे डला तक बन गया है बस बीच में 3 यह पोने 3 किलो मीटर के दूरी बच गया है वो भी चाप रसता मीटी इतना भी चिकनाट है ऐसे आद भी हल पतनी को लेके सवास्त के अंदर जाड़े थे तो रास्ते में हमें धोच सिकर्थनाई को समना करना पर आप जो भी आढ़े थे और गीर गए तो आपको कैसा महसुस हुआ रोडे इतना खराब है कि इसमें इतना किचड होता है कि पानी वर्सा में इतना यहां पर मीटी चिक में बहुत दिकत होता है रात में तो ले जाना बड़ी मुश्किल की बात हो जाता है रात में तो ले जाना बड़ी मुश्किल की बात हो जाता है रात में का लाम पर डिलावरी पर से लेके जा रहे थे रास्ते में टेम्पू पर से उतार के फिर आगे बढ़ा के पैदल चल तो उलटने पुलटने का भी संभावना हो जाता है। इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई और मैं चाहती हूँ कि यह बीच में 25-30 क्लिमीटर सरक जल से जल बन जाए। झाल कि यह बीचार वीच में 25-30 क्लिमीटर सरक जल से जल बनाए। झाल कि यह बीच में 25-30 क्लिमीटर से जल बनाए। झाल झाल